मयंक यादव, मयंक यादव, मयंक यादव, आखिर कौन है ये मयंक यादव? दोस्तों इस वक्त सोशल मीडिया से लेकर पूरे देश भर के अंदर, खास तौर पे क्रिकेटिंग जगत के अंदर या फिर जो लोग स्पोर्ट्स को फॉलो करते हैं, खास तौर पे जो लोग आईपीएल को फॉलो करते हैं, इस पूरे जगत के अंदर मयंक यादव का नाम सबसे ज्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है। चाहे वो फेसबुक हो, चाहे ट्विटर हो, चाहे इंस्टाग्राम हो, चाहे क्रिकेटिंग एक्सपर्ट्स हो, आज की डेट में सभी लोग इस मयंक यादव के बारे में ही बात कर रहे हैं। तो सवाल यहां पर यह उठता है कि आखिर ये मयंक यादव है कौन और क्यों इतना ज्यादा चर्चा के केंद्र बिंदु में ये बना हुआ है। अगर आप लोग भी क्रिकेट को फॉलो करते होंगे, आईपीएल को फॉलो करते होंगे, तो अभी तक हो सकता है कि आप लोगों को भी मयंक यादव के बारे में जानकारी हो चुकी होगी। लेकिन हो सकता है कि बहुत सारे ऐसे दर्शक हमारे हों जिनको अभी तक कौन है मयंक यादव इसके बारे में नहीं पता हो। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग इन्हीं मयंक यादव के बारे में चर्चा करना चाहते हैं और उनका बैकग्राउंड क्या है इसके बारे में आप लोगों को बताएंगे, कहां से ये आते हैं, कैसे क्रिकेट के अंदर इनकी शुरुआत हुई, घरेलू क्रिकेट में ये कहां से खेलते हैं, इन सारे बिंदुओं के ऊपर आज की इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगी तो इसको ज्यादा से ज्यादा आप लोग शेयर करने का काम जरूर करें। तो दोस्तों तारीख थी 30 मार्च 2024। ये वो तारीख थी जब सबसे पहले मयंक यादव का नाम चर्चा में बना। आईपीएल का ये मैच था, लखनऊ सुपर जायंट्स और पंजाब किंग्स इलेवन पंजाब के बीच में ये मैच हो रहा था और इस मैच में इस मैच में लखनऊ ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक बहुत ही बड़ा स्कोर बना दिया था। शायद 200 के करीब लखनऊ सुपर जायंट्स ने बनाए थे। बाद में बल्लेबाजी करने किंग्स इलेवन पंजाब की टीम आई और आई क्या, वो पूरी तरीके से छा गई। किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से ओपनिंग करते हुए शिखर धवन और जॉनी बेयरस्टो, इन दोनों ने बेहतरीन शुरुआत दी। 10 ओवर में ही किंग्स इलेवन पंजाब के 100 रन हो चुके थे और ऐसा लग रहा था कि किंग्स इलेवन पंजाब यह मैच बहुत ही आसानी से जीत जाएगी। कोई भी लखनऊ का गेंदबाज ऐसा नहीं था जो विकेट ले सकता हो, ऐसा प्रतीत होता हो। किसी के बस की बात नजर नहीं आ रही थी। लखनऊ सुपर जायंट्स पूरी तरीके से हार मान चुकी थी।
तब तेरहवें या चौदहवें ओवर में उस वक्त कप्तानी कर रहे निकोलस पूरन, वैसे तो कप्तान लखनऊ के केएल राहुल हैं, लेकिन उस मैच में निकोलस पूरन कप्तानी कर रहे थे और तेरहवें या चौदहवें ओवर में निकोलस पूरन एक नए गेंदबाज के हाथों में गेंद थमा देते हैं, इस उम्मीद से कि यह गेंदबाज शायद कुछ कर सके और उनकी टीम को जीत दिलाने में मददगार साबित हो सके। और ठीक ऐसा ही हुआ, निकोलस पूरन ने गेंद मयंक यादव के हाथों में थमाई, लेकिन उसके बाद मयंक यादव ने जो काम करके दिखाया, जो कारनामा किया, उसकी उम्मीद शायद किसी को भी नहीं थी। किसी को भी यह भनक तक नहीं थी कि मयंक यादव इस तरह की घातक और तेज रफ्तार से गेंदबाजी कर सकते हैं। मयंक यादव ने दोस्तों इस मैच के अंदर लगातार चार ओवर की गेंदबाजी की और महज 27 रन देके तीन महत्वपूर्ण विकेट हासिल किए। उनकी इसी गेंदबाजी के चलते जो मैच लग रहा था कि लखनऊ सुपर जायंट्स हार जाएगी, बुरी तरह से हार रही थी लखनऊ सुपर जायंट्स, लेकिन मयंक यादव की इस घातक गेंदबाजी के चलते लखनऊ सुपर जायंट्स ये मैच आसानी से जीत गई और मयंक यादव इस मैच में न सिर्फ मैन ऑफ the match बने बल्कि पूरी दुनिया के अंदर पूरी दुनिया के अंदर चर्चा का विषय बन गए। चर्चा का विषय इसलिए बने क्योंकि मयंक यादव ने इस मैच में न सिर्फ तीन विकेट झटके बल्कि इतनी तेज रफ्तार से गेंदबाजी की कि जितनी तेज रफ्तार से आईपीएल के इतिहास में शायद किसी गेंदबाज ने नहीं किया होगा। मयंक यादव ने जब अपनी गेंदबाजी की शुरुआत की तो 145, 146, 148 और देखते ही देखते लगातार मयंक यादव 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंदबाजी करने लगे। इस मैच में इन्होंने आईपीएल इतिहास की सबसे तेज गेंद 155.8 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद डाली और उसके बाद से ही दुनिया के तमाम क्रिकेटिंग एक्सपर्ट मयंक यादव की तारीफ करने लगे। यहां तक कि दुनिया के सबसे तेज गेंदबाजों में जिनका नाम शुमार है ब्रेट ली, उन्होंने तक मयंक यादव की तारीफ की और ब्रेट ली ने तो यह तक कह दिया कि मयंक यादव हो सकता है भविष्य में शोएब अख्तर तक का रिकॉर्ड तोड़ दें। आप सभी लोगों को दोस्तों शायद मालूम होगा, शोएब अख्तर के नाम एक सौ इकसठ तीन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंदबाजी करने का विश्व में रिकॉर्ड है और आज तक इस रिकॉर्ड के आसपास भी दुनिया का कोई भी गेंदबाज नहीं भटक पाया है। लेकिन जब ब्रेटली ने मयंक यादव के बारे में यह बात कही कि मयंक यादव अगर अपना सर सीधा रखें तो चार से पांच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार और फेंक सकते हैं, यानी मयंक यादव के अंदर ये पोटेंशियल है कि वो आसानी से एक सौ इकसठ, एक सौ बासठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंदबाजी कर सकते हैं। और मयंक यादव ने अगर शोएब अख्तर का रिकॉर्ड तोड़ दिया तो यकीन मानिए दोस्तों, भारत के इतिहास में, भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के इतिहास में गेंदबाजी में इनका नाम अमर हो जाएगा और भारत के सबसे महान गेंदबाजों में इनका नाम शुमार किया जाएगा। हालांकि दोस्तों, आप सभी लोग सोच रहे होंगे कि उमरान मलिक नाम का एक गेंदबाज भी आया था, वो भी इतनी तेज गेंदबाजी करता था, लेकिन मयंक यादव और उमरान मलिक इन दोनों की गेंदबाजी में जमीन आसमान का अंतर है। उमरान मलिक के पास आ, वो स्पीड है, वो रफ्तार है, लेकिन उनके पास लाइन नहीं है, लेंथ नहीं है। लेकिन मयंक यादव के पास रफ्तार के साथ-साथ वो लाइन भी है, वो लेंथ भी है, और सबसे जो घातक चीज उनके पास अभी तक नजर आ रही है वो है तीखी बाउंसर। अभी तक जितने भी विकेट मयंक यादव ने हासिल किए हैं उनमें से सबसे ज्यादा विकेट मयंक यादव ने अपनी तीखी बाउंसर से हासिल किए हैं। दोस्तों, दूसरा मैच दो अप्रैल दो हज़ार चौबीस को लखनऊ सुपर जायंट्स और RCB यानी कि विराट कोहली की टीम से होता है और इस मैच में विराट कोहली की टीम की बुरी तरीके से हार हो जाती है और उनकी इस हार का कारण एक बार फिर से मयंक यादव बनते हैं। पहले बल्लेबाजी करते हुए लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम ने एक सौ अस्सी के करीब रन बनाए, जिसका पीछा करने उतरी RCB की टीम। विराट कोहली ने शुरुआत में एक दो चौके लगाए, उसके बाद वो आउट हो गए। मयंक यादव को चौथा या शायद पांचवा ओवर करने को मिला और मयंक यादव ने एक बार फिर से चार ओवर में महज चौदह रन देकर तीन विकेट हासिल किए। उनमें से दोस्तों एक विकेट ग्लेन मैक्सवेल का था। आप सभी लोग जानते हैं कि ग्लेन मैक्सवेल ऑस्ट्रेलिया से आते हैं और ऑस्ट्रेलिया टीम तेज गेंदबाजी खेलने के लिए अभ्यस्त है, जानी जाती है। दुनिया के सबसे खतरनाक टी ट्वेंटी बल्लेबाजों में ग्लेन मैक्सवेल का नाम शुमार होता है। घातक बाउंसर से मयंक यादव ने ग्लेन मैक्सवेल को आउट कर दिया। उसके बाद उन्होंने कैमरून ग्रीन का विकेट लिया और ऐसी विकेट कैमरून ग्रीन की मयंक यादव ने ली जिसके बारे में कहा जा रहा है कि यह बॉल ऑफ द टूर्नामेंट हो सकती है। एकदम तेज रफ्तार से गेंद की, एकदम सही लाइन लेंथ पर गेंद की और कैमरून ग्रीन के पास इस गेंद का बिल्कुल भी जवाब नहीं था। सीधा वो गेंद विकेटों में जाकर लड़ गई और इस तरह से कैमरून ग्रीन अपना विकेट खो गए। एक और विकेट मयंक यादव ने ली, उसका नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, लेकिन इस मैच में मयंक यादव ने चौदह रन देकर चार ओवर में तीन विकेट हासिल किए। और मयंक यादव आईपीएल के इतिहास में ऐसे खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने लगातार दो मैचों के अंदर दो मैन ऑफ द मैच का खिताब अपने नाम किया है। जी हां दोस्तों, दूसरे मैच में भी मयंक यादव को मैन ऑफ द मैच का खिताब मिला। पहले मैच में भी उन्हें मैन ऑफ द मैच मिला था। सिर्फ इतना ही नहीं, मयंक यादव ने अपना पिछला रिकॉर्ड तोड़ते हुए इस मैच के अंदर एक सौ छप्पन दशमलव सात किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंदबाजी की और ये अब तक आईपीएल के इतिहास में सबसे तेज गेंदबाजी है और भारत के गेंदबाजों के इतिहास में इतनी तेज गेंद आज तक किसी भी गेंदबाज के द्वारा नहीं फेंकी गई है। तो इस तरीके से मयंक यादव ने इस आईपीएल के अंदर सनसनी मचा रखी है। कोई इन्हें रफ्तार का सौदागर कह रहा है तो कोई रफ्तार का राजा। इस तरह की संज्ञाओं से मयंक यादव को नवाजा जा रहा है। दोस्तों अब हम थोड़ा बहुत मयंक यादव के बैकग्राउंड के बारे में भी आप लोगों को बता देते हैं कि मयंक यादव की शुरुआत क्रिकेट के अंदर कैसे हुई। तो दोस्तों मयंक यादव मूलतः बिहार के सुपौल के रहने वाले हैं, लेकिन ओखला में दिल्ली में इनके पिता रहते थे। इसी दिल्ली के अंदर मयंक यादव का जन्म हुआ और दिल्ली की तरफ से घरेलू क्रिकेट में ये खेलते हैं। ऐसा बताया जाता है कि जब ये चौदह पंद्रह साल के थे तो दिल्ली का कोई क्लब था, उस क्लब में इन्होंने दाखिला लिया था। तारक सिन्हा इनके कोच हुआ करते थे। वो इनकी गेंदबाजी से इतना ज्यादा प्रभावित हुए कि उन्होंने इनसे फीस तक नहीं ली थी। फिर उसके बाद घरेलू क्रिकेट में इनका जो अच्छा प्रदर्शन था उसको देखकर दो हज़ार बाईस के अंदर लखनऊ सुपर जायंट्स ने इनको अपनी टीम में शामिल किया था, लेकिन एक इंजरी के वजह से दो साल तक ये डेब्यू नहीं कर सके और दो साल के बाद इनको दो हज़ार चौबीस के अंदर डेब्यू करने का मौका मिला। और क्या इन्होंने डेब्यू किया है, इसे ही ड्रीम डेब्यू कहा जाता है।
एक सपने की तरह है मयंक यादव के लिए। जिस तरह की वो तूफानी गेंदबाजी इस आईपीएल में कर रहे हैं, अगर इसी तरह से वो गेंदबाजी लगातार करते रहे तो ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि आने वाला जो टी ट्वेंटी विश्व कप है उसमें भी मयंक यादव का नाम शामिल किया जाए और मयंक यादव को भी कंसीडर किया जाए। हम तो ये उम्मीद करते हैं और ये विश करते हैं कि मयंक यादव इस आईपीएल के अंदर इसी तरीके से लगातार बेहतरीन गेंदबाजी करते रहें और इनका नाम आने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप में शामिल किया जाए और ये भारत की तरफ से सबसे महान गेंदबाजों में अपना नाम शुमार करें। यह हमारी शुभकामना इस वीडियो के माध्यम से मयंक यादव के लिए होगी। और आप सभी लोगों से मैं कहना चाहता हूं कि इस वीडियो को आप लोग शेयर कीजिए अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यहाँ पर मेरी आईडी आप सभी लोगों को मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में आप सभी लोगों को लिंक मिल जाएगा। बाकी आप सभी लोग मयंक यादव के बारे में क्या कहना चाहते हैं कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मुलाकात करता हूं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।